हमारा हम खुश नसीब कितने, प्रभु का मिला सहारा। सदज्ञान के लुटाए हम पर वो हीरे मोती, मेरी ही एक की क्या जग की जगाए ज्योति। सदज्ञान के लुटाए हम पर वो हीरे मोती, मेरी ही एक की क्या जग की जगाए ज्योति। हमें हर कदम पे देता शिक्षाओं का इशारा, हम हो गए उसी के, हम हो गए उसी के, वो हो गया हमारा हमारा। हम खुश नसीब कितने, प्रभु का मिला सहारा। नजरों से तूने मेरी तस्वीर है सजाई, जन्मों जन्म की सुंदर तकदीर है बनाई। नजरों से तूने मेरी तस्वीर है सजाई, जन्मों जन्म की सुंदर तकदीर है बनाई। आँगन में मन के मेरे जन्नत को है उतारा, हम हो गए उसी के, हम हो गए उसी के, वो हो गया हमारा हमारा। हम खुश नसीब कितने, प्रभु का मिला सहारा।
हम हो गए उसी के, हम हो गए उसी के, वो हो गया हमारा हमारा। हम खुश नसीब कितने, प्रभु का मिला सहारा। हम खुश नसीब कितने, प्रभु का मिला सहारा।
सब कुछ तो मिल गया है तुझे चाहने के बाद। सब कुछ तो मिल गया है तुझे चाहने के बाद। अब क्या किसी से मांगू, अब क्या किसी से मांगू तुझे पाने के बाद। सब कुछ तो मिल गया है तुझे चाहने के बाद। सांसों में तेरी सरगम सागर सी है लहराए, आँखों में छवि है तेरी गुलशन कई महकाए, गुलशन कई महकाए। जिंदगी हुई हसीन तुझे मिलने के बाद। सब कुछ तो मिल गया है तुझे चाहने के बाद। जो दिल की थी वो हसरत कर दी है हमने अर्पण। तेरे समीप आए तो हो गए।
ओम शांति। ओम शांति।
ओम शांति।
हाँ जी।
ओम शांति।
हाँ जी। बाबा के Tapsvimurat, राजयोगी, राजऋषि, स्नेही मूरत, आदरणीय Brahma Kumar Shrikant bhaiji का पश्चिम विहार की बगिया की तरफ से हम तहे दिल से हार्दिक स्वागत करते हैं, अभिनंदन करते हैं। हाँ, श्रीकांत भाई जी को तो वैसे सभी जानते ही हैं, आप स्पार्क विंग के नेशनल कोऑर्डिनेटर हैं और पिछले 30 वर्षों से भी अधिक समय से ज्ञान योग की प्रभा प्रयोगशाला में अनुभव के नए-नए मोती और सभी को बांटते भी हैं और अनुभव भी कराते हैं। तो स्पार्क विंग तो सभी विंग में एक स्पेशल विंग है, spiritual application and research centre. तो जहाँ ज्ञान योग की, अ, बाबा की अव्यक्त वाणियों के विशेष नई नई बातों का संग्रह करके उसकी भी बहुत सारी सुंदर बुक्स बनी हुई है और विशेष रिसर्च और योग के प्रयोग के लिए स्पार्क विंग फेमस है। तो आज श्रीकांत भाई जी से हम अनुभव युक्त क्लास का लाभ लेंगे। जनवरी मास अव्यक्त मास चल रहा है, तो इस विशेष अव्यक्त मास में Brahma Baba समान tapsvimurat कैसे बने, उस विषय पर हम आज श्रीकांत भाई से विशेष सुनेंगे। श्रीकांत भाई जी, सभी बाबा के बच्चों की तरफ से आपका स्वागत है, अभिनंदन है। ओम शांति भाई जी।
Thank you. Om Shanti. Om Shanti.
कुछ बातें सुनने से पहले हम चाहेंगे जो भी भाई बहन इस समय लाइव क्लास में जुड़े हैं तो सबसे पहले तो आप सभी ब्रह्मा बाप समान अव्यक्त फरिश्ता बनने की लक्ष्य रखने वाले Tapsvimurat दिल्ली पश्चिम विहार बाबा की बहुत सुंदर रूहानी बगीचे के रूहे गुलाब और जो भी भारत के भिन्न भिन्न स्थानों से जुड़े हुए हैं, आप सभी रूहानी गुलाबों को, ब्रह्मा बाप समान Tapsvimurat आत्माओं को हम मधुबन बेहद घर से दिल से स्वागत करते हैं। और हम यही शुभ आश रखते हैं, जैसे जनवरी मास आरंभ होते ही कई सेंटर्स पर कई भाई बहनें अपनी पर्सनल पुरुषार्थ की चार्ट बनाते हैं। समय प्रति समय मधुबन में हमको मैसेज मिलता है, कई बहनें 108 दिन की तपस्या करते हैं, कोई कई 52 डेज की, 42 डेज की, 21 डेज की। जैसे जैसे भाई बहनों के पास अपने समय है और अपनी दिनचर्या सेवा कार्यों से निवृत्त होकर विशेष लक्ष्य रख करके अव्यक्त इस वरदानी मास में पुरुषार्थ को आगे बढ़ाते हैं और इस उम्मीद करते हैं कि आप सभी भी ऐसा लक्ष्य रखा होगा। और सरिता बहन जी बता रहे थे कि विशेष इस जनवरी मास में 8 से 9 बजे तक आप सभी कई महारथी भाई बहनों से उनके अनुभव सुनते हैं, ब्रह्मा बाप समान पुरुषार्थ करने के लक्ष्य रख कर उसी अनुसार करते हैं और हमें बहुत अच्छा लगा। मैं आज आप सभी के बीच में इस ऑनलाइन क्लास में जुड़कर स्वयं को बहुत सौभाग्यशाली अनुभव करता हूँ। और थोड़े जो भी 9 बजे तक आप सभी के बीच में हम रहेंगे, कुछ अव्यक्त मुरली और Brahma Baba के जीवन से जो मैंने जब से बाबा का बच्चा बना हूँ, ये बात मैं खुशी से कहता हूँ। बाबा के बच्चे बनने के बाद मुझ आत्मा का जो प्रथम मिलन था अव्यक्त बाप दादा के साथ, वो 18 जनवरी का था।
तब हमें ये मालूम नहीं था शुरू शुरू में कि 18 जनवरी इसकी इतना महत्व है ब्राह्मण जीवन में। मधुबन में आने के बाद वो हमें पता चला कि इस जीवन का कितना महत्व है। जब भी 18 जनवरी की मास हमारे सम्मुख होता है तो मैं बहुत खुश होता हूँ कि बाबा से सबसे पहले इस कल्प में ब्राह्मण होने के बाद पहली बार मैंने बाबा से 18 जनवरी के निमित्त मिला। तो इसी को लेकर के हम जब 18 जनवरी के समय बाबा जो जो अव्यक्त महावाक्य उच्चारे हैं, Brahma Baba की तपस्या जीवन को लेकर के, जीवन की धारणाओं को लेकर के, और रोज के दिनचर्या में पुरुषार्थ की छोटे छोटे टिप्स को लेकर के कई मुरली की पॉइंट्स हैं। और मैं आप सबके सम्मुख जो पुरुषार्थ की कुछ पॉइंट्स बनाया हूँ, जिस पर मैं अभ्यास करता हूँ, आज आपके सम्मुख उस बात को बांटने बांट, बांटेंगे। सबसे पहले हम दो मिनट एक सुंदर अभ्यास करेंगे। सिक्सटी, सेवेंटी वन के एक मुरली है, जिसमें बाबा कहते हैं Tapsvimurat किससे कहते हैं। बाबा के एक सेंटेंस है, और Tapsvimurat अर्थात जो आत्मा स्वयं को Tapsvimurat समझती है वो एक अभ्यास करती है। वो अभ्यास है भ्रुकुटी की कुटिया में अंतर्मुखी होकर मैं आत्मा Tapsvimurat हूं, उसकी अभ्यास। तो दो मिनट के लिए हम ये प्रैक्टिकल अभ्यास करेंगे। इसे स्मृति स्वरूप का अभ्यास भी कहते हैं, क्योंकि अंतिम समय का हम सभी के सामने जो पेपर आएगा वो पेपर आएगा नष्ट मोहा स्मृति लब्धा, स्मृति के ही पेपर आएँगे। अंतमति सोगति, मति अर्थात बुद्धि, बुद्धि में अंत समय में जो बातें होगी, जो स्मृति होगी, उसी के आधार पर हमारी अगले जीवन यात्रा की गति होगी। हम Brahma Baba के साथ चलेंगे या उनके पीछे चलेंगे, सब कुछ निर्भर करता है अंतिम समय की स्मृति। तो इसलिए बाबा बहुत बार मुरली में कहा है, ब्राह्मण जीवन का श्वास स्मृति है। तो चलिए दो मिनट के लिए Tapsvimurat स्मृति की विशेष तपस्या का अभ्यास करेंगे। सभी जहाँ बैठे हैं अलर्ट हो करके अपने शरीर को स्थिर बिठा दे। मन बुद्धि की संपूर्ण अटेंशन मस्तक के बीच भ्रुकुटी आसन पर और स्मृति स्वरूप बन जाए। मैं आत्मा Tapsvimurat हूं, भ्रुकुटी की कुटिया में अंतर्मुखी हो बैठी हूं। अब अभ्यास प्रारंभ करें। मन और बुद्धि की संपूर्ण अटेंशन भ्रुकुटी की कुटिया, अंतर्मुखी अर्थात अंतर में जो मुख है, मैं आत्मा, उस स्मृति में एकाग्र। तो अगले 45 मिनट के लिए आप सभी इसी स्मृति में मैं आत्मा Tapsvimurat हूं, इसी स्मृति में रहकर कुछ बाबा के महावाक्य, बाबा की पुरुषार्थ, Brahma Baba कैसे पुरुषार्थ किया था, उन बातों को सुनते हुए आपके सम्मुख जो जो मैं कुछ मुरली पॉइंट कलेक्ट किया हूं वो डेट्स होंगे। आप आज की क्लास के बाद जो भी पॉइंट्स आपको अच्छे लगे तो आप उस मुरली को जरूर रेफर कर लीजिएगा, क्योंकि हम सभी ब्राह्मण आत्माओं के जो पुरुषार्थ का आधार है, हमारे आदर्श हैं Brahma Baba. अव्यक्त मुरली कहे या साकार मुरली कहे, हर मुरली में हमें जो भी पुरुषार्थ की बात शिव बाबा सुनाते हैं वो सब Brahma Baba जीवन की प्रैक्टिकल धारणाएँ हैं, सब कुछ। ये खास वरदानी मास है, शक्ति से समर्थी मास है। हमें सिर्फ एक चीज पर अटेंशन देना है, क्योंकि मार्ग Brahma Baba ने बना के दिया है, रास्ता उन्होंने बनाया है, हमें बस उनकी नक्शे कदम पर कदम रख करके चलना है। तो ब्रह्मा बाप समान Tapsvimurat बनने के लिए Brahma Baba ने ये लंबी पुरुषार्थ की ये रास्ते में, पाथ में ऐसे कौन से कौन से पद चिन्ह छोड़ा है जो हमें उसी पर सिर्फ अपने कदम रख करके चलना है। उन बातों को सुनेंगे और अभ्यास करेंगे। जो पुराने हैं, जो 2017 से पहले ज्ञान में आए हैं और जो अव्यक्त बाप दादा का अंतिम महावाक्य दादी गुलजार के तन के द्वारा, वो है 31 दिसंबर 2017, जिस मुरली की टाइटल बाबा ने दिया था, समाप्ति वर्ष मनाओ सबको जगाओ। और उस मुरली, छोटी सी मुरली है, लेकिन बाबा ने सब कुछ बता दिया था कि क्या आगे होने वाला है। उस मुरली में दो बात आपके सामने रखना चाहेंगे। बाबा ने कहा था, बच्चे ये जो समय चल रहा है, ये समय और ये स्टेज है, चाहे विश्व की स्टेज और समय, वो अनुभवी मूरत बनना, बनाने की समय और स्टेज है, अनुभवी मूरत। और आगे बाबा कहते हैं अनुभवी मूरत बनने के लिए क्या करना है। अनुभवी मूरत बना, बना, बनने के लिए बाबा कहते हैं पास्ट को भूलो, पास हो जाओ, पास रहो और भविष्य के लिए अटेंशन दो। जो बीती उसको भूल जाओ और पास होने के लिए पास रहो। पास अर्थात जो बाबा हमें पढ़ाते हैं चार सब्जेक्ट, चार सब्जेक्ट, चार सब्जेक्ट में पास होना, और चार सब्जेक्ट में पास होने की जो हम बेंच मार्किंग कहेंगे या परख कहेंगे वो है पास रहना। पास अर्थात परमधाम निवासी स्मृति स्वरूप होकर बाबा के पास रहना। और बाबा कहते हैं भविष्य पर अटेंशन दो कि मैं भविष्य में क्या बनने वाली हूँ। जब भविष्य पर अटेंशन देंगे तो पुरुषार्थ सरल, सहज, लक्ष्य युक्त होगा ना। एक इंग्लिश में प्रोवर्ब है, सेंटेंस है, where attention goes energy flows. आपकी अटेंशन अगर किसी व्यक्ति विशेष पर है तो आपकी एनर्जी फ्लो होगा ना। रामायण में एक बात है, एक पात्र बाली को जानते हैं कि बाली को एक वरदान था अगर वो किसी को भी उनकी आँखों को देख लेगा और आँखें चार हो जाएँगे, तो उस सामने वाले व्यक्ति की जो भी एनर्जी है, जो शक्तियाँ हैं, बाली अपने अंदर खींच लेता था। और यहाँ बाबा बाली शब्द को चेंज करते हैं। आप सुना होगा एक बाबा की महावाक्य, बाबा आपको महाबली बनाते हैं। महाबली हम कैसे बनते हैं? किसी व्यक्ति को देख करके नहीं, हम बाबा से जब योग लगाते हैं, बाप दादा को देखते हैं, बाबा की आँखों को देखते हैं, दृष्टि लेते हैं, उस दृष्टि से बाबा हमें वो शक्ति दे देती है, चाहे माया कितना भी बलशाली हो, शक्तिशाली हो, रावण अपने पूरे सेनाओं को लेकर के आ जाए, लेकिन हम महाबली बन करके रावण को जीत सकते हैं। तो ये जो समय चल रहा है अव्यक्त मास, हम बच्चे जो जो लक्ष्य लेते हैं पुरुषार्थ के लिए, लक्ष्य जितना ऊँचा होगा, जितना महान होगा, तो आत्मा उतनी परीक्षाओं को सामना करेगी। चाहे वो परीक्षा दृष्टि के ऊपर हो, चाहे परीक्षा संबंध संपर्क को लेकर के हो, या परीक्षाएँ वृत्ति को लेकर के हो, जो आत्मा के साधन है पुरुषार्थ के लिए, वो हर बात में कोई ना कोई विघ्न आएँगे। तो चलिए हम कुछ बातें बाबा के कदम को देखते हैं। बाबा पुरुषार्थ के लिए पूरे Brahma Baba के जीवन की पुरुषार्थ का कुछ बातें जो मुझे लगा कि ये बाबा के पुरुषार्थ की सार है, शायद इससे आगे कोई सार नहीं हो सकता जो मेरी समझ में है, तो आपके सामने प्रेजेंटेशन के माध्यम से रखेंगे और सेशन के बाद हम इसको आप सब सरिता बहन को शेयर कर देंगे ताकि आप सभी को ये मिल, मिल जाएगा आगे की पुरुषार्थ के लिए। आप इस पॉइंट को सामने रखते हुए पुरुषार्थ कर सकते हैं। जैसे टॉपिक हमने लिया था ब्रह्मा बाप समान Tapsvimurat भव। आप सभी अभी अभी थर्टी फर्स्ट दिसंबर की बाबा के महावाक्य सुना है, जो खास दिल्ली जोन के लिए बाबा का मिलन प्रोग्राम रहा। तो बाबा शिव बाबा Brahma Baba के तपस्वी जीवन के बारे में बताते हैं, है ना, कैसे बुजुर्ग होते हुए भी अंत तक बाबा सहारा नहीं लिया, बाबा की चश्मा नहीं लगी, है ना। बाबा फिर कहते हैं कि बच्चे, बच्चों के मन में संकल्प आ जाएगा बाबा ने कहा, लेकिन उस समय की बात अलग है, अब तो पॉल्यूशन है, कई प्रकार के परिवर्तन है। लेकिन बाबा ने क्या कहा, बोले उन जैसा नहीं, लेकिन लक्ष्य रख करके बाबा जैसे तपस्या करो। तो तपस्या के लिए कुछ बातें बाबा कहते हैं शुरू शुरू में जब 69 में बाबा अव्यक्त हुए, जो पुराने बैठे होंगे 69 से लेकर 74 तक की अगर आप बाबा के अव्यक्त महावाक्य पढ़ेंगे, आपको अक्सर करके अव्यक्त शब्द आएँगे। और उसमें बाबा कहते हैं शुरू शुरू में अव्यक्त स्थिति का अभ्यास करने के लिए कितना एकांत में बैठ अपना व्यक्तिगत पुरुषार्थ करते थे। जो पुराने हैं उनको पता है, मुझे याद है जब हम 96 में मधुबन आए और उस समय सेवाओं की शुरुआत ज्ञान सरोवर में हुआ था, लेकिन अभी भी याद है बड़ी दादी, दादी प्रकाश मणि जी मधुबन निवासियों के लिए एक हफ्ते का प्रोग्राम बनाते थे। बारिश के मौसम में एकांतवासी बन करके पांडव भवन में, सुखधाम में, मेडिटेशन हॉल में, हिस्ट्री हॉल में कई प्रकार की तपस्या किए गए। तीस भाइयों का ग्रुप, पचास भाइयों का ग्रुप, सौ भाइयों का ग्रुप। उस समय दादी एक बात पर फोकस करती थी कि भाइयों को एकांतवासी बनना है, क्योंकि आप लोग सेवा में व्यस्त रहते हो। तो हमें थोड़ा लगता था एकांतवासी क्या है, कि पहली बार एक हफ्ते का भट्टी था और उस समय माना जैसे क्लासेस का तो चांस होता ही नहीं था, कभी एक आधा क्लास मिल गया पाँच छह दिन की भट्टी में, बहुत बड़ी बात है। लेकिन पूरे भट्टी के दौरान भी एक चीज तो होता था, गीत भी नहीं बज, बजते थे। शुरुआत में गीत बजेगा, सेशन एंड होगा गीत बजेगा। और उस समय सामने बैठने वाले भाई या बहनें दृष्टि देते थे और गीत सिर्फ दो तीन मिनट का होता था, बीच में साइलेंस या तो एक साइल एकदम फाइन ट्यून बजता था। अगर आप बिल्कुल ध्यान दे करके सुनेंगे, आप एक फाइन ट्यून सुनेगा। मैं जो पुरुषार्थ भट्टी अटेंड किया हूँ, पांडव भवन की बात कर रहा हूँ, ये 96, 97, 98 तीन साल ऐसे रहा। इनफैक्ट 97, 98 की बात नहीं करूंगा। तो इसमें बाबा कहते हैं अगर फाइनल स्टेज का भी पुरुषार्थ बीच बीच में समय निकाल करना चाहिए तो फाइनल सिद्धि की स्थिति है एकांतवासी बन करके व्यक्तिगत पुरुषार्थ करना। चाहे संगठन में पुरुषार्थ के लिए आपको चांस मिले या ना मिले, लेकिन अगर ब्रह्मा बाप समान Tapsvimurat बनना है, उसके लिए क्या करना है? व्यक्तिगत पुरुषार्थ करना है, खुद समय निकाल करके। और वो पुरुषार्थ में क्या होना चाहिए, आप टारगेट कैसे कर सकते हैं। मुझे अभी याद आता है, एक भाई सुना रहे थे Brahma Baba के जीवन कहानी को लेकर, और वो एक समय सिरोही डिस्ट्रिक्ट से कुछ वीआईपीज बाबा से मिलने आए थे।
और बाबा उनको समय दिया था, लेकिन संध्या काल का समय था। हम सभी जानते हैं कि बाबा संध्या काल में एकांतवासी बनते थे, कभी वॉकिंग में चले जाते थे। अभी रिसेंटली लास्ट मंथ यहाँ पे पांडव माउंट आबू में एक जगह कुम्हारवाड़ा करके है, वहाँ पे एक व्यक्ति रहते हैं। मुझे किसने कहा कि बाबा यहाँ तक पैदल चल के आते थे दूध लेने के लिए, Brahma Baba. तो और भाई मुझे लेके चले गए उस भाई से मिलाने के लिए, हम मिले उनसे। तो वो क्या कहा करते थे कि बाबा जब भी बाबा को मन करता था वॉकिंग आने के लिए तो बाबा पैदल आ जाते थे, और वो भाई दूध ले दे जाता था, लेकिन बाबा उससे ले कहते थे मैं आज बाबा आएगा लेने के लिए दूध। माना पांडव भवन से कुम्हारवाड़ा की जगह है। आ, अगर आपको वो रास्ता मैं बताना चाहूंगा, आप ज्ञान सरोवर से जो पांडव भवन की तरफ जाएंगे तो गुजरात सर्किट हाउस के होते हुए एक रास्ता जाती है, और थोड़ी देर के बाद, थोड़ी दूरी के बाद एक होटल है, उस होटल का नाम शिव विला। उसके एक गली छोड़ के आगे की गली में ऊपर एक रास्ता बना हुआ है, वो भाई रहते हैं। और वो करीब एट्टी नाइन्टी ईयर्स से उनका परिवार वहाँ रहता है। उनके पिताजी वो वो जो आए फिर वो बाबा दूध लेने के लिए आते हैं। तो मुझे मुझे एक संकल्प आया, मैं सुना था कि बाबा वॉकिंग करने के लिए आते हैं, एकांतवासी बनते थे। तो जो भाई ने कहा बाबा उस समय, और ये उन्होंने कहा कि 1964-65 की बात, 65-66 की बात है, बाबा आते थे लेने के लिए। आप सोचिए 1990, 64, 65 और बाबा का उम्र जो होगा, बाबा पैदल आते थे लेने के लिए, और 3-4 लीटर का दूध का कैन होता था जो उन्होंने कहा हमें। और इसी दौरान बाबा एकांतवासी बनने की प्रैक्टिस करते थे। उन्होंने जो हमें सुना है वो भाई, एक बार वो पहुंच गए सभी, और पहुंचने के बाद जब ऑफिसर्स आ गए लेकिन बाबा नहीं मिले। कुछ तो मिलने आए थे तो बाबा को ढूंढा गया, बाबा पांडव भवन में थे नहीं। तो किसने देखा कि बाबा आज जो ओम शांति भवन है उस तरह बाबा जा रहे थे। तो उस समय उन्होंने जो मुझे स्टो-, जो स्टोरी सुनाया था कि वहां पे एक बोरवेल बना हुआ था। आप देखेंगे राजस्थान में बहुत बड़े बड़े बोरवेल हैं जिसमें आप स्टेप्स बने हुए होते हैं, आप नीचे जाके बैठ सकते हो। तो उन्होंने ढूंढ के जाके देखा बाबा उस जो बोर ऑयल है, जो एक कुआं था, और वो उसके बाबा नीचे बैठे हुए हैं। बाबा आवाज से परे जाने की प्रैक्टिस करने के लिए बाबा रास्ता ढूंढ लेते थे, स्थान ढूंढ लेते थे। अगर यहाँ आवाज है, ऐसा कौन सी जगह है जहाँ आवाज ना हो। हम कहानी सुनते हैं बाबा की ना, बाबा मुरली में कहते हैं अंत में बाबा को घड़ी की सुई की टिक टिक आवाज भी अच्छा नहीं लगता था ना। लच्छू दादी के एक बार बाबा ने कहा कि बच्ची ये बच्चा बहुत आवाज करता है, इसकी लीवर बंद कर दो।
माना आवाज से परे जाने की अभ्यास हमको करना चाहिए। तपस्या की शुरुआत यहीं से होती है। बैठ के अगर तपस्या हम करने को चांस नहीं मिल रहा है, चलते फिरते पाँच मिनट के लिए एक ऐसा जगह ढूंढ ले जहाँ आप रहते हो। अपने घर में भी एक ऐसा कोना होगा जहाँ आप बैठ जाएँगे, आपका मन बुद्धि एकाग्र हो जाएगा। निश्चित रूप से वो जगह ढूंढना पड़ेगा। अगर बहुत बड़े जगह नहीं है, छत होता हो सकता है। तो बाबा यही इस मुरली में कहते हैं, आवाज से परे रहने का अभ्यास बहुत आवश्यक है। आवाज से परिस्थिति में स्थित हो, फिर आवाज में आने, वो आवाज आवाज नहीं लगेगा, लेकिन उस आवाज में भी अव्यक्ति वाइब्रेशन का प्रभाव किसी को भी बाप की तरफ आकर्षित करेगा। चलिए हम अभी एक मिनट के लिए आप जहाँ बैठे हैं, एक सेकंड में आप भ्रुकुटी आसन से निकलकर स्वीट साइलेंस होम में पहुँच जाए, मन बुद्धि से। बस यही स्मृति आप धारण करेंगे कि अभी अभी मैं भ्रुकुटी पर हूँ और अभी अभी मैं आत्मा स्वीट साइलेंस में हूँ। स्वीट साइलेंस अर्थात परम धाम में। चलिए एक मिनट के प्रैक्टिस करते हैं। अभी आपने लगभग पंद्रह मिनट से हमें सुन रहे हैं, दस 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 बारह मिनट से कुछ बातें आपने सुना। अभी एक सेकंड में भ्रुकुटी से डिटैच होकर पहुँच जाए स्वीट साइलेंस होम, सुनहरा लाल प्रकाश दुनिया। उस दुनिया में मैं white bright light point of light, white bright point of light, उसी रूप में स्वयं को देखें एक मिनट के लिए। उसमें चेक करें कि आपकी मन और बुद्धि की अटेंशन स्वीट साइलेंस होम में, सुनहरा लाल प्रकाश दुनिया में आप आत्मा एक वाइट ब्राइट लाइट हो। कितनी देर आप देख पाए? अभ्यास और चेकिंग। चलिए एक मिनट के लिए आवाज से परे की दुनिया, परमधाम निवासी ज्योति बिंदु आत्मा।
इस अभ्यास में स्वयं चेक करें आप कितनी देर परमधाम निवासी बन करके मन बुद्धि से अटेंशन के साथ रह पाए, खुद चेक करिएगा। आगे बाबा कहते हैं, अव्यक्त स्थिति में स्थित होकर आवाज में आओ तो आवाज से परे स्थिति का अनुभव करा सकते हो, है ना। ब्रह्मा बाप समान Tapsvimurat जब हम बनते हैं तो हमारी स्थिति कौन सी बनती है, उस पर अभी आपको अटेंशन दिलवा रहे हैं। हम सवेरे उठ रहे हैं, अमृत वेला कर रहे हैं, मुरली क्लास अटेंड कर रहे हैं, मुरली सुन रहे हैं, मुरली पढ़ रहे हैं, भोजन कर रहे हैं, लौकिक जो भी हम कारोबार करते हैं उसमें भी जा रहे हैं, फिर नुमाज शाम का योग कर रहे हैं। ये सारे जो दिनचर्या है उसको तप का रूप दे, तपस्या। और तपस्या में दो बात आती है। तपस्या में आत्मा तप करती है, किसके आधार से? अपनी कर्म इंद्रियों के आधार से, जिसको हम यही तपस्या स्वरूप की आत्मा को चार भाग में बांट सकते हैं। एक है आत्मा स्वयं साधक है, आत्मा साधक है, और दूसरा साधन, आत्मा साधन यूज करती है, तीसरा साधना करती है, और चौथी बात है साध्य, अर्थात साधना के आधार पर आत्मा को प्राप्ति होती है, प्रारब्ध होती है। तो आत्मा साधक है, अर्थात जैसे पहले अभ्यास हमने किया था, अंतर्मुखी बन भ्रुकुटी की कुटिया में बैठ जाना, ये आत्मा की तपस्या मूर्त अवस्था है। अगर इसी को ले तो आत्मा साधक है, और कौन सी स्मृति में है? आत्मा में आत्मा Tapsvimurat हूं। और तपस्या करने के साधन कौन सा मिल गया आत्मा को? भ्रुकुटी। और साध्य क्या है? अंतर्मुखी स्थिति, ये प्राप्त होती है। तपस्या करने से अंतर्मुखी स्थिति प्राप्त होती है, अंतर्मुखी बनने से हम Tapsvimurat बनते, दोनों एक दूसरे से पूरक हैं। इसको थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। जब हम तपस्या मूर्त बनते हैं तो आत्मा को कौन सी कौन सी साधन यूज करना पड़ता है? सबसे पहला साधन है पाँच कर्म इंद्रियाँ।
आँख, मुख, कान, हाथ, पांव। और सूक्ष्म साधन कौन से कौन से हैं? वो भी पाँच हैं। मन, बुद्धि, संस्कार, दृष्टि और वृत्ति। ये पाँच सूक्ष्म साधन है आत्मा के और पाँच स्थूल साधन है। जब आत्मा इन दस साधनों को बाबा की याद में एकाग्र कर लेती है तो साधना सही तरीके से आत्मा करती है। और वो साधना से उसको जो प्राप्ति होती है, जिसको बाबा कहते हैं एक एक संकल्प के आप सिद्ध स्वरूप बन जाएँगे। इसलिए बाबा इस मुरली में क्या कहते हैं, तो इस स्थिति में अव्यक्त स्थिति में स्थित होने के लिए एक सेकंड की भी अव्यक्त स्थिति का अनुभव आत्मा को अविनाशी संबंध में जोड़ सकता है, जो माया भी उस अनुभवी आत्मा को हिला नहीं सकती। आप देखिए घंटों घंटों अभ्यास करते हैं, बाबा के महावाक्यों में कितनी बात है कि एक सेकंड में आप जो अव्यक्त स्थिति की अनुभूति करेंगे वो अविनाशी संबंध किससे जुड़ेगा? परमात्मा से। और आधार क्या रहेंगे आत्मा की? ये दस साधन। दस साधन के आधार पर आत्मा जो अभ्यास करती है और वो स्थिति प्राप्त करती है। और अव्यक्त स्थिति के बारे में बाबा क्या कहते हैं, हमें क्यों इसकी प्रैक्टिस करनी है, हमारा अंतिम समय का लक्ष्य है। बाबा कहते हैं अव्यक्त स्थिति मुख्य सब्जेक्ट है तपस्या का। व्यक्त में रहते कर्म करते भी अव्यक्त स्थिति में रहे, इस सब्जेक्ट में पास होना है, हमें इसमें पास होना ही है। और अंतिम सब्जेक्ट के साथ साथ अंतिम स्टेज भी है आत्मा की, पुरुषार्थ की, अब वो है भी अव्यक्त फरिश्ता। जब अव्यक्त शब्द आता है तो कई बार भाई बहनों के मन में प्रश्न आता है, ये अव्यक्त स्वरूप देखने के लिए कैसा है, हम कैसे उसको देखें, जाने, समझे। ये बाबा की महावाक्य है। अव्यक्त स्थिति उससे कहते हैं जैसे पूरा शरीर ट्रांसपेरेंट का बन जाएगा। ये जो हड्डी मांस की काया है उसके जगह पर आँख हैं, मुख हैं, हाथ हैं, पांव हैं, बाकी जो भी सारे अंग प्रत्यंग हैं, ये हड्डी मांस से बना हुआ है। अगर हम बार बार Tapsvimurat बनकर के फरिश्ता का अभ्यास करते हैं, आकारी प्रकाश काया का अभ्यास करते हैं, तो यही आकारी प्रकाश काया जो है ट्रांसपेरेंट बन जाएगा। बाबा इसमें क्या कह रहे हैं, अपने को ट्रांसपेरेंट स्थिति में ट्रांसफर करो कि जो हड्डी मांस की काया है इससे बदलो कि ये मेरी प्रकाश की काया है।
आप थोड़ा सा इसको देखने की प्रयास करें बुद्धि में, अपने आँखों को देखें, जस्ट संकल्प कर ले, ये आँखें चमड़ी की हैं, इसमें मसल्स हैं, और उसकी जगह पर आप प्रकाश को देखें। तो ऐसे एक एक अंग को प्रकाश रूप में देखते जाए तो अंत तक जब पैरों तक आप आएँगे, पैरों की उंगलियों तक आएँगे, इवनी पैरों के तलवे तक, तो आपको ये प्रकाश की काया का महसूस होगा। इसको बाबा ट्रांसपेरेंट कहते हैं। आप हम सुनते हैं ना कि दादी गुलजार को जो पहली बार साक्षात्कार हुआ कि नीचे वाला एक बाबा भी है, ऊपर भी एक बाबा है, लेकिन ऊपर वाला जो बाबा का चित्र था उसकी, उस बाबा के अंग अंग से प्रकाश निकल रहा था, इस बाबा से डिफरेंट है। तो बाबा को समझ में आ गया कि एक मेरा वो स्वरूप है। तो वो ट्रांसपेरेंट बनना अर्थात आपका आत्मिक स्वरूप दूसरों को आत्मिक स्वरूप का साक्षात्कार कराए। हम इतना ज्यादा ट्रांसपेरेंट हो जाए कि हमारी व्यक्त शरीर, व्यक्त भाव के बजाय लोगों को वो ट्रांसपेरेंट शरीर दिखाई दे ना। वो तो अलग बात है क्योंकि वो एक बहुत सुंदर साधना उनको करना होगा। लेकिन अभी जो मुरली में अव्यक्ति साइलेंस की बात आ रही है, जो प्रैक्टिस के लिए दिया जा रहा है, आप सभी रोज मुरली में सुनते हैं और उसको रोज अगर प्रैक्टिस करेंगे, एक बहुत सुंदर स्थिति का अनुभूति आपको होगी। ट्रांसफॉर्मेशन किसकी होगी? स्मृति की, संकल्पों की, वृत्ति की और दृष्टि के चार परिवर्तन होंगे। अभी मुरली में जो पूरी मुरली सुनने के बाद लास्ट में आती है, तो हमारे शरीर को ट्रांसपेरेंट बनाने के लिए ये चार बात पर अटेंशन देना है। स्मृति अर्थात बार बार जनवरी महीने में हमें ये स्मृति रहे कि हमें ब्रह्मा बाप समान अव्यक्त फरिश्ता बनना ही है। और स्मृति के अनुसार आप संकल्प करेंगे कि मन में वो संकल्प बार बार दृढ़ता के साथ चले, मुझे बनना ही है, मुझे बनना ही है। और फिर वृत्ति बनेगी आपकी। जिस संकल्पों को बार बार करते हैं वो वृत्ति बन जाती है। और एक बार वृत्ति में आते ही आपकी दृष्टि वही बनेगी। आप जिस स्वयं को देखेंगे या दूसरों को देखेंगे, एक पल के लिए मन में संकल्प आएगी अव्यक्त स्थिति की तरफ बढ़ रहे हैं हम सभी। इसलिए अटेंशन बाबा कहते हैं, अब ट्रांसपेरेंट स्थिति में ट्रांसफर करो, ये हड्डी मांस के शरीर को भूलते जाओ। अब मुझे डबल लाइट फरिश्ता आकारी स्वरूप को धारण करना है और ब्रह्मा बाप समान अव्यक्त फरिश्ता बनना है, बिल्कुल ट्रांसपेरेंट। क्योंकि जैसे स्मृति होगी वैसी स्थिति। इसलिए स्मृति प्रैक्टिस करने के लिए भाव का बहुत बड़ा रोल है। तो अव्यक्त का अर्थ बाबा कहते हैं व्यक्त भाव और अव्यक्त भावना से परे। व्यक्त भाव, व्यक्त भावना किससे कहते हैं? उदाहरण के लिए आप लोगों से बात करते हैं, किसने कुछ कह दिया और हमारे, हमें बुरा लगा या अच्छा नहीं लगा, वो अच्छा न लगना, उसके इम्प्रेशन जब आपके साथ रह जाता है, जो आपके संकल्प चलते हैं, वो संकल्प को व्यक्त भाव कहते हैं। तो व्यक्त भाव में दो बात है, नेगेटिव और व्यर्थ। जहाँ नेगेटिव व्यर्थ बात है तो आपकी भाव व्यक्त बनता है, और भावना दूसरों के प्रति भी ऐसे बन जाता है जिसने सुनाया उसके प्रति। इसलिए बाबा बार बार अटेंशन दिलवाते हैं, चाहे परिस्थितियाँ कैसी भी आ जाए, बातें कुछ भी हो, लेकिन बातों को याद नहीं करना है, बाप को याद करना है। बाबा इसलिए कहते हैं अगर बातों को भूलने के लिए बीती सो बिंदी, बीती सो बिंदी बातों को भूलने से आपकी स्थिति क्या बनेगी? अव्यक्ति। भाव व्यक्त से आप अव्यक्त भाव में आएँगे। तो भाव व्यक्त का अर्थ है जो मैंने समझा हूँ वो है नेगेटिव व्यर्थ से परे रहना। और दूसरा व्यक्त भाव कहते हैं ज्यादा बोलना। आगे बाबा कहते हैं अगर व्यक्त भाव अव्यक्त भाव से परे आएँगे तो किस बात के अभ्यास हमें करना है, जो Brahma Baba का अभ्यास का मूल स्वरूप था, है ना। आप 97 की एक मुरली है, बाबा कहते हैं कि Brahma Baba दीवार में लिखते थे, नोट पेन में लिखते थे, पूरे संबंधी का नाम लेकर कि आत्मा मैं आत्मा। तो आत्म स्वरूप की अगर जैसे संकल्प आपने किया कि मैं आत्मा हूँ, तो आपके मन बुद्धि स्मृति में कौन सी बात आना चाहिए? अभी 15 सेकंड के लिए मैं पॉज करूँगा। आपके कान में एक शब्द सुन, आप सुन रहे हो, मैं आत्मा। तो मैं आत्मा सुनते ही आपके मन में संकल्प क्या आ रहा है, बुद्धि में आप क्या देख रहे हो, दिल में कौन सी भावना उत्पन्न हो रही है आत्मा के बारे में। 15 सेकंड की पॉज, आप स्वयं को देखें आत्मस्वरूप का सही अर्थ क्या है और स्वयं आंसर दे अपने आप को। और स्क्रीन पर मैं कुछ चित्र दिखाऊँगा। अगर आपको पूछा जाए आत्मा का अर्थ क्या है, आत्मा किससे कहते हैं, हम अपनी अपनी हिसाब से आंसर देंगे। तो यहाँ पे आत्मा का अर्थ है मैं आत्मा एक लाइट हूँ, एक माइट हूँ, मन बुद्धि संस्कार सहित हूँ।
लाइट माइट को कभी ना भूले। मन, बुद्धि, संस्कार आत्मा की सूक्ष्म कर्मेंद्रियाँ हैं, लेकिन आत्मा का जो सत्य स्वरूप है वो है लाइट और माइट। ये मेरा सत्य स्वरूप है। बीच में बिंदी, चारों तरफ सुनहरा लाल प्रकाश, फिर उसके बैकग्राउंड में एक लाइट है। ये मुरली 79 की है, जिसमें बाबा कहते हैं अव्यक्त फरिश्ता स्वरूप को देखेंगे कैसे आप। बाबा उसमें एक्सप्लेन कर रहे हैं, जैसे बारिश के मौसम में सूरज को देखते हो और उसके चारों तरफ एक आभामंडल है, लाइट का कार। तो वैसे स्थूल शरीर को आप लाइट की कार में देखो, बार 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 लाइट की कार में देखने से आप अव्यक्त फरिश्ता बन जाएँगे। ठीक उसी तरह मैं बिंदु आत्मा हूं, अंडे मिशल हूं, चारों तरफ एक लाइट की कार है। ये मेरा सत्य स्वरूप है। और हम जब भी सेवन डेज कोर्स की किताब देखते हैं, आत्मा का यही स्वरूप दिखाया जाता है। हम सभी जानते हैं सेवन डेज कोर्स में जो भी चित्र हैं, खुद Brahma Baba, मम्मा, हमारे बड़ों ने मिल करके बाबा की, बाबा से वेरीफाई करके बनाया है। ये चित्र है लाइट की, और दूसरा कोर में माइट, और आत्मा मन बुद्धि संस्कार। जब भी आपके मन, आप में आत्मा संकल्प आते ही अंतर मन में ये स्मृति बार बार बुद्धि में स्मृति रूप के रूप में आना चाहिए। मैं लाइट हूं, माइट हूं, मन बुद्धि संस्कार सहित हूं। ये आत्मा का सत्य स्वरूप है ना। हम साकार बाबा के अनुभव सुनते हैं ना, जब बाबा के तन में शिव बाबा प्रवेश किया, बाबा के बहू वहां पे गए, फिर पूछा बाबा ने क्या देखा, आपने दादा जो भी उनको उन्होंने संबोधित किया, क्या देखा, बाबा के मुख से क्या निकल रहा था, वो एक लाइट थी, एक माइट थी, उसके अलावा कुछ था ही नहीं शब्द। तो वो आत्मा का सत्य स्वरूप। इसलिए बाबा कहते हैं, अगर हम बाबा की पुरुषार्थ की बात देखेंगे, अंतिम पुरुषार्थ याद का ही है। इसलिए याद की स्टेज व अनुभव को बुद्धि में स्पष्ट समझना आवश्यक है। बाबा कहते अंतिम पुरुषार्थ एक बात की होगी, हम किसकी याद में अपनी पार्थिव देह को त्याग कर रहे हैं, वो आपकी स्थिति बनेगी। जैसी याद होगी, जैसी स्मृति होगी, वैसी स्थिति होगी। इसलिए बाबा ने अंतिम समय में कौन महावाक्य उच्चारित किया, जो Brahma Baba का संपूर्ण बाबा संपूर्ण बने, अव्यक्त होने के कुछ घंटे पहले Brahma Baba के मुख से शिव बाबा के अंतिम वरदानी बोल, निराकारी, निर्विकारी, निरहंकारी। तो Brahma Baba के जीवन की जो प्रैक्टिस था, बार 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 आत्मा स्वरूप के अभ्यास।
इसलिए Brahma Baba अव्यक्त हुए तो अव्यक्त बनने की जो प्रैक्टिस था, आत्मिक स्मृति की प्रैक्टिस, आत्मिक स्थिति की प्रैक्टिस, आत्मा आत्मा का अभ्यास। तो इसलिए Brahma Baba समान जो स्वरूप हमें, जो Brahma Baba की धारणाएँ हैं, ये कुछ बातों में बाबा का पुरुषार्थ या तपस्या इन बातों को लेकर के था। संकल्प, स्मृति, वृत्ति, दृष्टि और कृति। बाबा बार बार कहते हैं संकल्प पर अटेंशन दो। संकल्प कैसी होनी चाहिए, स्मृति कैसी होनी चाहिए, वृत्ति कैसी होनी चाहिए। अगर तीनों बात करेंगे, संकल्प क्या हो, श्रेष्ठ हो, शुभ हो। स्मृति क्या हो, स्मृति हमेशा त्रिमूर्ति शिव बाबा की याद हो। वृत्ति कैसी हो, वृत्ति पवित्र कल्याणकारी वृत्ति हो। जब वृत्ति पवित्र हो, कल्याणकारी हो, कृति क्या होगी, श्रेष्ठ होगी। और कृति के आधार पर भी वृत्ति से दृष्टि बनती है, तो दृष्टि पवित्र रूहानी दृष्टि होगी। तो दृष्टि से कृति अर्थात आपके कर्म श्रेष्ठ होंगे और श्रेष्ठ कर्म जो आगे चल करके सतयुग में अकर्म होगा। तो इतनी सारी प्रैक्टिस हम कैसे करेंगे? बाबा ने प्रैक्टिस को बहुत सरल सहज कर दिया है। बच्चे समय निकाल करके एकांतवासी बनो, पाँच मिनट, दस मिनट, पंद्रह मिनट पढ़ाते जाओ। ना एक मुरली है, फुरी फुरी से तालाब, अर्थात बूंद बूंद जल से तालाब बन जाता है। वैसे एक एक सेकंड को जोड़ते जाएँगे, मिनट बनेगा, मिनट घंटे बनेंगे। तो एकांतवासी की प्रैक्टिस बहुत जरूरी है इस अव्यक्त मास में ब्रह्मा बाप समान Tapsvimurat बनने के लिए। और अंतर्मुखी और एक नाम, एक बाबा की बातें मन में हो। एकांतवासी बनने के बाद अंतर्मुखता की प्रैक्टिस आप इस तरीके से कर सकते हैं, जैसे अमृत वेले से लेकर के मुरली क्लास की एंड तक, जब तक मुरली क्लास पूरा हो, आप मुख का मौन व्रत धारण करेंगे। जितना मुख का मौन होगा आप उतना अंतर्मुखी बन सकेंगे। और बाबा उसकी युक्तियाँ बताते हैं। ब्रह्मा बाप समान Tapsvimurat बन करके अगर अव्यक्त फरिश्ता स्थिति को प्राप्त करना है तो युक्तियाँ हैं नैनों की मुलाकात। जब भी बाबा से मिले, कहीं भी बाहर निकलो आप, अगर आपके पास बाबा का चित्र है, ट्रांसलाइट है, तो बड़ी दादी की जो प्रैक्टिस थी, जब भी बड़ी दादी पांडव भवन से बाहर आती थी, हम सभी सुनते हैं उनके अनुभव को कि पहले बाबा के कमरे में जाकर के बाबा से बातें करके आती थी, नैन चार करके आती थी, है ना। और फिर उसके आधार पर उनको जो इशारा मिलते थे दादी आगे अपनी कारोबार करती थी। नैन मुलाकात मन मना भाव। जब भी नैन मुलाकात का अर्थ होता है, जब भी किसी व्यक्ति को देखे, ऊपर की तरफ़ दृष्टि हो, भ्रुकुटी की तरफ़, ऊंच स्थिति को प्राप्त करने के लिए ऊंच नज़र हो। ऊंच नज़र अर्थात शरीर में सबसे ऊँचा स्थान मस्तक, और मस्तक की भ्रुकुटी को देखना, उसको बोलते हैं नैन मुलाकात। और मन मना भव, मन मना भव का अर्थ होता है जिसको आप भ्रुकुटी को देख रहे हैं, भ्रुकुटी में कौन बैठी है? आत्मा बैठी है। अर्थात मन को भ्रुकुटी में आत्मा को देखने के लिए लगा दो। मन मना भव का अर्थ होता है मन मुझमें लगाओ। अब जब किसी व्यक्ति को आप देख रहे हो, देह को देख रहे हो, देहधारी को देख रहे हो, तो देह में देही को देख रहे हो, तो देह में देही कहाँ है? भ्रुकुटी आसन पर। यह सबसे बड़ी तपस्या है। मन मना भव, देह को देखते हुए भी देही आत्मा को देखना। जब आप देही आत्मा को देखेंगे तो ऑटोमेटिक मस्तक में बाबा कहते हैं मस्तक अर्थात बुद्धि की स्मृति में आपकी दिव्यता आएगी, देहभान मिटेगा, दिव्य बुद्धि। उसके बाद कथन, कथन शब्द का अर्थ होता है बोल। आप जो बोलेंगे उस पर जरूर सोचेंगे कि मुझे क्या बोलना क्या नहीं बोलना है। तो स्थिति की प्रैक्टिस के लिए बाबा कहते हैं कहना और जो कहते हैं उस पर मंथन करो आप कि मैं जो बात बोल रही हूँ या बोल रहा हूँ क्या ये बाप समान है, उस पर मंथन करना जरूरी है। जब कंपेयर करेंगे बाबा के साथ तो फिर आपकी जो अवस्था बनेगी मगन अवस्था। जैसे हम योग में बैठते हैं तो सबसे पहले संकल्प लेते हैं और संकल्प को मनन चिंतन में ले आते हैं, उसको मंथन कहते हैं। जब मनन चिंतन उसी दिशा में चलता है, मगन हो जाते हैं। चाहे अगर हम योग में बैठे हैं, योग में बैठे बैठे कई बार बुद्धि भटक जाती है बाहर दुनिया में, हम बाहर दुनिया की बातों में भी मगन हो जाते हैं। उल्टा भी हो सकता है कई बार, और होता ही है, योग में बैठे बैठे कहीं और गुम हो जाते हैं। इसका मतलब है हमारा अटेंशन नहीं है। कथन अर्थात यहाँ संकल्प है, मंथन अर्थात जो संकल्प अपने लिए उस पर मनन चिंतन करना। जैसे संकल्प लिया कि अभी मैं आधे घंटे के लिए देही अभिमानी स्थिति में स्थित होंगी। बाबा देही अभिमानी का डेफिनेशन क्या बताते हैं?
ना तन में हलचल हो, ना मन में हलचल हो, एक ही संकल्प हो, मैं आत्मा देही हूँ। शरीर को स्थिर बिठाते हैं और मन में कोई हलचल नहीं, मन में एक संकल्प में देही आत्मा हूँ। जब इस स्थिति को मेंटेन करेंगे तो मगन अवस्था होगा। मगन अर्थात मैं देही हूँ, उसी स्मृति में बिल्कुल स्थित हो जाएँगे। तो ये युक्तियाँ कुछ हैं कि बाप समान Tapsvimurat बन अव्यक्त स्थिति को धारण करने के लिए। नैन मुलाकात, मन मना भव अर्थात मन की भाव अर्थात मन की संकल्प उन्हीं बातों पर हो जो लक्ष्य हमने लिया है बाप समान, और बुद्धि दिव्य हो, उसमें कथन, मंथन और मगन अवस्था। कथन यहाँ शब्द का अर्थ होता है आत्मा मन में जो संकल्प करती है, मंथन बुद्धि में जो विचार सागर मंथन करती है, और फिर दिल की भावना युक्त स्थिति को प्राप्त करती है मगन अवस्था। है ना, बाबा कहते हैं ना, दिल की लगन हो। है ना, एक चित्र है, आप पुरानी किताब है योग की विधि और सिद्धि, उस किताब की फ्रंट पेज देखिएगा, वो जो चित्र है वो लगन में मगन अवस्था है, बिल्कुल ब्लिसफुल स्टेज। आत्मा बैठी है लेकिन कोई बिल्कुल एक लाइट माइट स्थिति में, ऑब्जर्व्ड बाबा के प्यार में, संबंध की अनुभूति में। और बाबा Brahma Baba से अव्यक्त ब्रह्मा बनने का जो पुरुषार्थ बाबा का था वो कैसा था हम सभी जानते हैं। बाबा आप सभी हम हमको इस अव्यक्त महीने में जरूर करना चाहिए आत्मिक स्वरूप का अभ्यास। बाबा कैसे किया? लिख करके, बार बार बाबा लिखते थे, मैं आत्मा हूं, फलाना आत्मा है, फलानी आत्मा है। क्या हम वो अभ्यास करते हैं? एक भाई ने आज कहीं पर क्लास था, उस भाई ने कहा जो मैं लिखना शुरू किया मुझे लगा तो भक्ति मार्ग हो रहा है। भक्ति मार्ग में जैसे जाप करते थे, लिखते थे, लेकिन भक्ति मार्ग वही चीज कितना डिफरेंस होता है। हम बाबा को भी प्यार करते हैं, लेकिन हमारा प्यार ज्ञान युक्त प्यार है। भक्ति में भी परमात्मा को भक्त जो है भगवान को प्यार करता है, लेकिन वो भक्ति भाव से, अंधश्रद्धा से, किसने कह दिया कर लिया। लेकिन यहाँ पे हम बाबा को समझ करके ज्ञान युक्त अभ्यास करते हैं। इसलिए आत्मा को लिखने के अभ्यास Brahma Baba ने किया, हमको भी करना चाहिए Tapsvimurat बनने के लिए। और आत्मा का अनुभव के लिए आत्मिक की दृष्टि, जब भी किसी को देखे आत्मा रूप में देखे, स्वयं को भी देखे, दूसरों को देखे। और आत्मिक दृष्टि का अभ्यास अटेंशन से होता है। जब भी आपके सामने कोई व्यक्ति, चाहे स्त्री या पुरुष, चोले में आ जाए, हमारी दृष्टि आत्मिक है, पवित्र है, तो पता चलेगा पहली नजर में ये स्थूल नेत्र शरीर में किस भाग को देख रहा है।
उसमें आपकी दृष्टि पवित्र दृष्टि पता चलेगा। एक नजर में अगर दृष्टि यहाँ पर आई तो आपकी दृष्टि पवित्र है, और यहाँ से नीचे आते ही दृष्टि देहभान वाला होता है। और इस पर एक्सपेरिमेंट हुआ है जेनीवा में एक यूनिवर्सिटी में कि कुछ किशोर किशोरियों को लिया गया और उनको कहा गया, उनको एक लाइन आर्ट चित्र बना के दिया गया जिसमें जो किशोरों को एक लड़की की चित्र और जो किशोरी उनको एक लड़के का चित्र, और उनको कहा गया था आप इस चित्र को देखना है, और उनको कौन सी कौन सी जो चित्र तो लाइन आर्ट था, लेकिन उन्होंने किसको देखा वो उनको लिखना था कि आप शरीर में हाथ को देखा, मुख को देखा, या शरीर की कौन सी पार्ट को देखा। उसमें देखा गया जो जो बच्चों ने आँख से ऊपर की भाग को देखा था तो उनके ब्रेन में कुछ ऐसा पार्ट काम कर रहा था जो साइकोलॉजिकल टेस्ट किया गया था, तो उसमें पता चला कि इनकी जो सोचने की ढंग है और सोचने की ढंग बहुत पॉजिटिव है, और उसका नाम उन्होंने दिया था civil eye, evil eye. Evil eye का अर्थ है मुख से नीचे की भाग को देखना, और सिविल आई का अर्थ होता है मुख से ऊपर की चित्र को देखना। आप देखिए दुनिया में कितने प्रकार की एक्सपेरिमेंट होते हैं, इसलिए बाबा कहते हैं अटेंशन से पता चलता है कि आत्मिक दृष्टि का अभ्यास आप शरीर में कहाँ देख रहे हैं, वही आपकी स्थिति को दिव्य बुद्धि या तो दूसरी बुद्धि बनाएगी। और चौथी बाबा कहते हैं अशरीरी स्थिति का अभ्यास करना है, जो Brahma Baba के जीवन में पूरा साकार मुरली से लेकर अव्यक्त मुरली तक यही बात है, आने और जाने के अभ्यास। अभी अभी मैं आत्मा यहाँ पे हूँ, फिर अभी अभी परमधाम निवासी हूँ, है ना। बाबा बार बार कहा करते थे बच्चे अशरीरी बनने के लिए चार बात को स्मृति में रखो। एक है प्रीत, मित, रीत और गीत। प्रीत अर्थात बुद्धि की प्रीत को दुनिया से हटा करके एक मन मित प्रीतम शिव बाबा से जोड़ना और उसकी बताई हुई रीत पर चलना, अर्थात उसने जो मार्ग दिया उस पर चलना। और गीत दिल में हमेशा वाह वाह की गीत बजे, वाह मेरा बाबा वाह, वाह बेहद ड्रामा वाह, वाह रे मैं वाह, ये गीत, तो हम अशरीरी बन जाएँगे। और विधेय स्थिति का अभ्यास अर्थात स्मृति स्वरूप, ये चार प्रैक्टिस, ऐसे बहुत सारे प्रैक्टिसेस हैं, लेकिन जो बार बार मूल्य में आती है उसका आपके सामने रखा। तो आत्मा का अभ्यास के लिए युक्तियाँ क्या हैं जो ये आपके सामने हैं। मैं आत्मा राजा भ्रुकुटी सिंहासन पर विराजमान हूँ, कर्म इंद्रिय द्वारा कर्म करा रही हूँ।
दूसरी प्रैक्टिस, मैं अपने शरीर से न्यारा होकर अपने शरीर को देख रही हूँ। ये आत्मिक अभ्यास है देखने का। कर्म करते व सेवा करते कुछ सेकंड के लिए साक्षी होकर देखे, ये सेवा मुझ आत्मा ने इस रथ के द्वारा की। ये सारा मुरली में है प्रैक्टिसेस, कई मुरलियों को लेकर के मैंने पॉइंट बनाया हूँ। मैं आत्मा इस शरीर से अलग हूँ, ये भाव दिन में बार बार इमर्ज करे, तभी ब्रह्मा बाप समान Tapsvimurat बनेंगे। रात को सोते समय मैं आत्मा इस शरीर से न्यारी हूँ, इसके अभ्यास जरूर करें। Brahma Baba आत्मा का अभ्यास करने के लिए अपनी डायरी लिखते थे, चेक कर ले, हम लिखते हैं, कभी लिखते हैं कभी नहीं लिखते। और रात को सोने से पहले कर्म इंद्रियों की दरबार लगाए, चेक करें इसको। और एक प्रैक्टिस आप सबके लिए रख रहे हैं चार बात की, रोज 25 लोगों को हम देखें, जो भी हमारे सामने आए उसके उस व्यक्तिगत शरीर के अंदर आत्मा देखने का अभ्यास करें कम से कम। एक ये एक अभ्यास है। हम 2001 में एक प्रोजेक्ट लिया था स्पार्क की तरफ से, तो कुछ प्रैक्टिस दिया गया था कि सबको दिन में कम से कम 25 लोगों को आत्मा देखना है। दूर बैठकर कितने लोग आना जाना करते हमारे चेहरे के सामने, हम आत्मा के रूप में देखें। अगर नैन ठहर जाए व्यक्ति की शरीर पर 30 सेकंड के लिए भी, उस व्यक्ति की देह के बदले में ये आत्मा है, स्मृति को धारण करते हुए देखने की कोशिश करेंगे। आत्मिक दृष्टि का अभ्यास सूक्ष्म में किसी को इमर्ज कर ले, मेरे सामने चाहे बहन की चित्र भाई की चित्र हो। चित्र अर्थात जब किसी व्यक्ति को आप देखेंगे उसके सामने, आपके सामने उस व्यक्ति की चेहरा आएगा। चेहरे में क्या है? मुख है, नाक है, आँख है, भ्रुकुटी है। तो चेहरे में भ्रुकुटी को देखें, तो भ्रुकुटी को देखते हुए उसको आत्मा रूप में देखें। ये बहुत सुंदर अभ्यास है, क्योंकि हमारे दिन भर में मन दर्पण में बुद्धि की नेत्र के सामने कितने चित्र आते हैं। किसने दुख दिया, किसने डांट दिया, किसने प्यार किया, किसने मोटिवेट किया, सबके चित्र आता है। लेकिन उनके चेहरे पर भ्रुकुटी में आत्मा देखने की प्रैक्टिस करें। आत्मदृष्टि का अभ्यास लिख कर भी कर सकते हैं। किसी व्यक्ति का नाम लिख ले, उसके सूक्ष्म स्वरूप को देखे और आत्मा के रूप में अभ्यास करें। जिसके भी संपर्क में हम रहते हैं उसके साथ इसका अभ्यास जरूर करें। परिवार में रहते हैं तो ये हमें ब्रह्मा बाप समान Tapsvimurat बनाए। बाकी कुछ अभ्यास हैं आपको हम शेयर कर देंगे, मैं उसको ज्यादा आगे नहीं बता रहा हूँ। ये लगभग और आगे की पाँच स्लाइड्स हैं जिसमें अशरीर स्थिति किससे कहते हैं और उसके बाद विदेही स्थिति, उसके अभ्यास कैसे करेंगे कि Brahma Baba के ये बहुत प्यारा प्रैक्टिस थे, बाबा बार बार इसको अभ्यास करते थे। आत्माभिमान स्थिति, अशरीर स्थिति, विधेयी, उसमें अंतर क्या है, थोड़ा थोड़ा एक एक सेंटेंस में यहाँ पर एक्सप्लेन किया गया है। आप इसको सरिता बहन आपको सर्कुलेट कर देंगे, आप इस स्लाइड को जरूर देखें और प्रैक्टिस करिएगा। और लास्ट हम ये बताना चाहेंगे, ब्रह्मा बाप समान विशेष योग और प्रयोग करिए। क्या प्रयोग करना है हमें? सदा बाप के समान सर्व आत्माओं के प्रति दुआ देने वाले मास्टर सदगुरु हूं। चाहे कोई कैसे भी हो, हम उसके प्रति दुआ दें। मैं आत्मा बाप समान मास्टर सदगुरु हूं, मेरी दुआ है सबका भला हो, सब सुख पाए। और बाप समान सदा विश्व कल्याणकारी, विश्व की ग्लोब पर स्थित हो जाए। Brahma Baba अव्यक्त बाप दादा के साथ कंबाइंड हो जाए और पूर्व पूज्य स्वरूप की स्मृति में आकर पूरे विश्व को सकाश दे, शांति की, प्रेम की, करुणा की। अगर निमित्त नहीं समझते तो बाप समान नहीं बन सकते। इसलिए एक प्रयोग जरूर करें, मैं निमित्त हूं। जैसे Brahma Baba निमित्त है, आप अगर गृहस्थी हैं, आप सहज निमित्त भाव को क्रिएट कर सकते हैं। बाबा ने कैसे कहा निमित्त भाव क्रिएट करने के लिए कि जो गृहस्थी, आप जिस गृहस्थ में रहते हो वो आपका ऑफिस है, मधुबन आपका घर है। बाबा ने एक मुरली में कहा है, जो प्रवृत्ति में रहते हैं तो वो ट्रस्टी हैं। वो क्या समझे, जिस घर में हम रह रहे हैं लौकिक में, वो हमारा ऑफिस है, सेवा स्थान है। हमारा एक्चुअल घर कौन सा है? मधुबन। तो इसमें आपका निमित्त भाव ऑटोमेटिक क्रिएट होगा। बाप समान अर्थात अति न्यारे और अति प्यारे, और न्यारे और बाप के प्यारे, ये बहुत अभ्यास हमें बाप समान बनाएगा। और ब्रह्मा बाप समान हमें त्याग, तपस्या और सेवा करना है। और कौन सी त्याग करना है? एक बात की त्याग करना है, मैं को ते में बदलना है। मेरा कुछ भी नहीं है, सब बाबा तेरा है। तो ये कुछ बातें आपके सम्मुख हमने रखा, जो कुछ मुरलियों से हमने लिया था और इसकी जो मैंने तैयार करके रखा था, आप, आपको हम सर्कुलेट कर देंगे। और लास्ट में ये बाबा कहते हैं, अनुभूति न होने का कारण क्या है, उसकी निवारण क्या है। अनुभूति न होने का कारण संकल्प शक्ति यथार्थ रीति हम सेवा में यूज नहीं करते हैं, उसको नष्ट करते हैं। दूसरा, वाणी व्यर्थ बोल बहुत बोलते हैं। इसलिए बच्चे एक बात याद रखो, बाबा की तीसरा वरदान, कम बोलो, धीरे बोलो, मीठे बोलो। दूसरा वरदान, बच्चे संकल्प पर अटेंशन दो। संकल्प कैसा हो? कल्याणकारी हो, सभी के लिए प्रेम युक्त हो।
संकल्प श्रेष्ठ हो, संकल्प शुभ हो। जब ये दो बात पर अटेंशन देंगे, संकल्प और वाणी, हम सहज बाप समान Tapsvimurat बन सकते हैं। तो आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद जो आपने इतनी देर अटेंशन दे के सुना। तो लास्ट में हम दो मिनट एक प्रैक्टिस करेंगे।
हाँ।
प्रैक्टिस है, आप जहाँ पर बैठे हैं और ऐसे फील करेंगे कि जो साकार तन है, साकार शरीर के चारों ओर एक पावरफुल आभा मंडल है और उस आभा हुआ है और साकार तन के भ्रुकुटी के मध्य मैं आत्मा ज्योति बिंदु बैठी हूँ। दो मिनट के लिए यह अभ्यास करिए। ओम शांति।
ओम शांति। श्रीकांत bhaiji, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। मुझे लगता है ये टॉपिक इतना डीप है, इतना गुह्य है कि इसका एक और पार्ट I think अगर आप टाइम स्पेयर करें तो आ, मुझे लगता है कुछ कुछ बातें थोड़ी सी आ, और ज़्यादा आ, इसी विषय में हम सुनना चाहेंगे आपसे। आ, क्योंकि आ, सबसे सुंदर बात लगी कि जो पहले भी पाँच मिनट परम धाम में आत्मिक स्थिति का जो अभ्यास किया और लास्ट में अभी जो आपने आ, अनुभव कराया, तो जैसे अव्यक्त स्थिति और एकांत है ना, ब्रह्मा बाप समान बनने के लिए ये दो दो मुख्य बातें जो आपने शेयर की। वाकई में ये बहुत ही सुंदर बातें हैं और अगर प्रैक्टिकल में हम अव्यक्त स्थिति का अनुभव करेंगे तो जल्दी ही हम बाप समान बनने का पुरुषार्थ कर सकते हैं। तो बहुत सारे लोग रह गए आज क्योंकि इसकी कैपेसिटी हंड्रेड है, तो बहुत सारे रिक्वेस्ट मेरे पास आई थी कि हम ज्वाइन नहीं कर पा रहे हैं, तो बहुत सारी आत्माएँ अभी रह गई। भले रिकॉर्डिंग हुई है उसको सभी को भेज देंगे, बाकी आप जो कह रहे थे स्लाइड्स वो शेयर कर दीजिए, सभी की डिमांड है, वो भी सभी को चाहिए। और मैं सभी हमारी बाबा की इस रूहानी महफिल, रूहानी परिवार की तरफ से आपका बहुत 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 दिल से शुक्रिया। ओम शांति। और अगर इसी मास में अंत में लास्ट वीक ऑफ जनवरी में अगर आप हमें थोड़ा समय दे तो और हम इसको इस टॉपिक को और ज्यादा गहन रीति से सुन सकेंगे, है ना।
ओम शांति।
आज भी बहुत अच्छा रहा।
जरूर मैं आपको बताऊँगा।
हाँ जी, हाँ जी, thank you so much. Om Shanti.
Om Shanti.